अगर आपने कभी भी अमेज़न के गिफ्ट कार्ड की अर्निंग करी है या फिर कैशबैक का पैसा आपके वॉलेट में है और आप उसको ट्रांसफ़र करना चाहते हो अपने पेटीएम अकाउंट या फिर बैंक अकाउंट के अंदर, तो ये वीडियो आपके लिए 100% हेल्पफुल साबित होगी। Because इस वीडियो में आपको मैं सबसे ईजीएस्ट तरीका बताऊंगा अपने Amazon ka paisa Paytm में लेने का। और मजे की बात तो ये है कि जो गिफ्ट कार्ड को आप ट्रांसफ़र करोगे अपने पेटीएम के अंदर, वो आप इंस्टेंट ट्रांसफ़र कर सकते हो विद इन अ सेकेंड। मैंने यूट्यूब पे कुछ वीडियोस देखी हैं जिनमें लोग बताते हैं कि भाई आप अपने गिफ्ट कार्ड बैलेंस को पे कर दो, अमेजॉन बैलेंस को पे कर दो, और फिर ये एप्लीकेशन आपको अगले दो दिन, पाँच दिन या सात दिन के अंदर आपको अपने पेटीएम अकाउंट में पैसा भेजेगा। अब भाई पाँच पाँच सात सात दिनों के अंदर तो कंपनियां बर्बाद हो जाती हैं, क्या पता कंपनी वालों का मन बदल जाए और वो आपका पैसा रोक ले। इस तरीके के एप्लीकेशन से आप अपना पैसा ट्रांसफर मत करना, जो मैं आपको बता रहा हूँ वो जेन्युइन है। उसके लिए आपको इस वेबसाइट की जरूरत पड़ेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में, इस पर पहुंच जाओ। ऊपर प्रोफाइल पे टैप करना और इस रजिस्टर पे टैप करके आपको अपना मोबाइल नंबर और एक ईमेल अकाउंट और नीचे पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड डाल के एक अकाउंट को क्रिएट कर लेना है। फिर सर्च ऑप्शन पे जाके पेटीएम सर्च करना। देखो इसका फंडा क्या है, यहाँ पे आप लोग पेटीएम का गिफ्ट कार्ड को परचेस कर सकते हो। अब पेटीएम गिफ्ट कार्ड की तो हमें कोई जरूरत नहीं है, लेकिन क्या है जो पेटीएम का गिफ्ट कार्ड होता है वो आप लोग अमेजॉन पे के वॉलेट के थ्रू भी परचेस कर सकते हो। इससे क्या होगा, आप अपने Amazon pay वॉलेट बैलेंस के थ्रू पेटीएम का गिफ्ट कार्ड परचेस कर लो, यानी आपका अमेजॉन का बैलेंस गया और पेटीएम का बैलेंस आया, यानी आपका अमेजॉन का बैलेंस निकल जाएगा। जैसे आप अगर इस नोटिफिकेशन पे गौर करते हैं जिसमें मुझे एक सौ पचास रुपए का पेटीएम कैश मिला है, मैंने इसी ट्रिक को वेरीफाई करने के लिए एक सौ सत्तावन रुपीस अपने अमेजॉन से पे किया था, जिसका एक सौ पचास रुपीस मुझे अपने पेटीएम में भी मिल चुका है अभी हाल ही में, because भाई पांच परसेंट का टैक्स लगता है। तो देखो पेटीएम सर्च करोगे आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, पेटीएम ई गिफ्ट कार्ड कोष्टक में इंस्टेंट वाउचर, यानी कि आपको एकदम इंस्टेंट वाउचर मिलेगा। सो इसको सिलेक्ट कर लेना। अब देखो यहाँ पे आपको मिनिमम बीस रुपीस का गिफ्ट कार्ड परचेस करना होता है। मैं आपसे कहूंगा शुरुआत में आप लोग सिर्फ बीस रुपए से ही ट्राई करना, जब आपके खुद के द्वारा भी वेरीफाइड हो जाता है तब आप अपना सारा पैसा निकालना, पहले सिर्फ बीस रुपए से ट्राई करना। बाकी आप दस हजार रुपए तक का भी गिफ्ट कार्ड परचेस कर सकते हो। नीचे डिलीवर ऑप्शन में आपको ईमेल या एसएमएस का ऑप्शन मिलता है, इसमें से ईमेल पे टैप करना और नेम में आप कुछ भी नेम डाल दो, लेकिन ईमेल में आपको अपना ही खुद का ईमेल डालना है। और इसके बाद इस ऑप्शन पर आप लोग कुछ भी डाल के पे नाउ पे टैप कर दो। और पैसा पे करने के लिए देखो काफी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, लेकिन आपको यहाँ पे एक अमेजॉन पे वॉलेट का ऑप्शन दिख जाएगा, इसी के थ्रू पे करना है, तभी तो आपका अमेजॉन पे का बैलेंस निकलेगा। सो इसको सिलेक्ट करके आप लोग पे कर दो। बट चूंकि मेरा ऑलरेडी वेरीफाइड है सो मैं आपको पाँच सौ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके और पाँच सौ रुपीज अपने अमेजॉन पे से पेटीएम में ट्रांसफर करके दिखाता हूँ। पाँच सौ ही नहीं, आपको पूरा का पूरा बैलेंस ट्रांसफर करके दिखाऊंगा। अमेजॉन पे का ऑप्शन आ रहा है, सो अपने अमेजॉन पे के नंबर को मैं लिंक कर लेता हूं। एंड ऊपर देखो पांच सौ पच्चीस रुपए पे करने को बोल रहा है, लेकिन हमें सिर्फ पांच सौ रुपए ही मिलेगा, पच्चीस रुपए का चार्ज लगता है, because भाई फाइव परसेंट का इस एप्लीकेशन में चार्ज लगता है प्रोसेसिंग फीस के रूप में।
अब देखो यार इतना सारा आपका पैसा निकल रहा है जो कभी नहीं निकलता है, तो आप पाँच परसेंट का चार्ज तो दे ही सकते हो और इंस्टेंट पैसा निकलता है। तो मैं पाँच सौ पच्चीस रुपये पे कर दिया एंड देख सकते हो इंस्टेंट यहाँ पे सक्सेसफुल बता दिया है। अब जो आपका गिफ्ट कार्ड है वो आपके ईमेल पर रिसीव होता है, इसीलिए मैंने कहा था कि एकदम करेक्ट ईमेल डालना। जो ईमेल आपने डाला था आपको अपने जीमेल ऐप में चले जाना है और उसी ईमेल पे आपको एक मेल आएगा कुछ इस तरीके से। जैसे अगर इस पर टैप करता हूं तो देखो पाँच सौ रुपीस का हमारा गिफ्ट कार्ड आया हुआ है। इस गिफ्ट कार्ड को मैं जूम करके दिखा देता हूं, देखो ये वाला हमारा गिफ्ट कार्ड आया हुआ है। मतलब भाई एकदम इंस्टेंटली हमें गिफ्ट कार्ड रिसीव हुआ, हमने Amazon Pay का बैलेंस पे किया, वन सेकेंड के अंदर हमें पैसा रिसीव हो गया। बट इस गिफ्ट कार्ड को पेटीएम में ऐड कैसे करोगे, उसके लिए अपने पेटीएम ऐप में जाना और इस तरीके से पेटीएम वॉलेट का ऑप्शन मिलता है, उस पर टैप करके जैसे यहाँ पे एक हजार रुपए लिखा हुआ है, इसको हटा के आपको उतना ही अमाउंट लिखना है जितने का आपका गिफ्ट कार्ड है। जैसे मेरा पाँच सौ का गिफ्ट कार्ड है तो मैं पाँच सौ रुपीज को टाइप करता हूं और पैसा आपको पे नहीं करना है, बल्कि यहाँ पे जो अप्लाई प्रोमो का ऑप्शन है इस पर टैप करना है और आपके पास वो गिफ्ट कार्ड है ना, उस गिफ्ट कार्ड को पेस्ट करके और अप्लाई कर देना है। देखो सक्सेस करके आ चुका है, बता रहा है ट्वेंटी फोर आवर्स में ऐड हो जाएगा, बट विद इन फाइव मिनट्स ये पैसा ऐड हो जाता है। नीचे प्रोसीड टू एडेड रुपए पांच सौ पर टैप करता हूं और इस तरीके से ये पेंडिंग में दिखा रहा है। विद इन फाइव मिनट्स भाई आपका ये पैसा ऐड हो जाता है। तब तक मैं क्या किया कि बाकी का पैसा निकालने के लिए मैंने एक तीन सौ पंद्रह रुपीस का और पेमेंट कर दिया, जिसमें मैंने डेढ़ डेढ़ सौ रुपीस के दो गिफ्ट कार्ड परचेस किए थे, तीन सौ रुपये हो गया और पंद्रह रुपए का मेरा पांच परसेंट के हिसाब से टैक्स हो गया। और देख सकते हो वो डेढ़ डेढ़ सौ रुपीस के गिफ्ट कार्ड ये रहे। इन गिफ्ट कार्ड को मैं जा जा करके पेटीएम में ऐड कर लेता हूं, ये भी पेंडिंग पेंडिंग में जा चुके हैं। ओनली फाइव मिनट्स वेट करना है, विद इन फाइव मिनट्स आपका पैसा ऐड हो जाएगा। जैसे देखो ऊपर से नोटिफिकेशन आ चुका है और इस नोटिफिकेशन में तीन तीन गिफ्ट कार्ड रिसीव हुए हैं। देखो एक एक सौ पचास रुपीस का है, उसके बाद का भी एक सौ पचास रुपीस का और उसके बाद का पांच सौ रुपीस का है। पासबुक में जाके देख सकते हो एक सौ पचास रुपीस, ये रहा एक सौ पचास रुपीस और ये रहा पांच सौ रुपीस, जो कि जस्ट अभी लाइव आपके सामने ऐड किया है। और ये वो पिछला वाला एक सौ पचास है जो मैंने वेरीफाई करने के लिए ऐड किया था। मतलब कुल मिला के जो भी पैसा आपके Amazon Pay वॉलेट में पड़ा हुआ है उस पैसे से आपको पेटीएम का गिफ्ट वाउचर खरीद लेना है इस वेबसाइट के थ्रू और वो गिफ्ट वाउचर अपने पेटीएम के अंदर जाके ऐड कर लेना। बस इस बीच आपका पांच परसेंट का प्रोसेसिंग टैक्स लग जाएगा, प्रोसेसिंग फीस लग जाएगा और बाकी का पैसा आप लोग इंस्टेंट के इंस्टेंट अपने पेटीएम पे ले सकते हो। इतना ही नहीं, मेरे वॉलेट में थोड़ा सा पैसा और बचा था, मैंने सोचा चलो इसको भी क्यों ना निकाल लूं, तो मैंने उन्यासी रुपीस पे किया, जिसमें से चार रुपीस का टैक्स था और पिछहत्तर रुपीस मेरे को रिसीव होना था। पिछहत्तर रुपीस में पच्चीस पच्चीस के मैंने तीन गिफ्ट कार्ड लिए हुए थे, जो कि देख सकते हो ये तीनों के तीनों गिफ्ट कार्ड भी मेरे को रिसीव हो चुके हैं। बस इन तीनों को जाकर के भी मैं पेटीएम में ऐड कर लिया। ऊपर से नोटिफिकेशन देखो पच्चीस पच्चीस करके भी तीन तीन बार ऐड हो चुका है और वॉलेट में जाकर के भी आप देख सकते हो। देखो जिनके पास में पेटीएम वॉलेट नहीं है वो क्या करो, आपके फ्रेंड सर्कल में जिसका भी पेटीएम वॉलेट है उसको आप लोग ये गिफ्ट कार्ड का कोड भेज देना, वो अपने में गिफ्ट कार्ड को ऐड कर लेगा और उसका पैसा हमारे पेटीएम वॉलेट में आता है। तो वॉलेट से अपने बैंक में सेंड करके आपको अपने यूपीआई पे या फिर जहां पे भी लेना चाहते हो आप उससे अपना पैसा ले लेना। अब पूरे यूट्यूब पर आपको ऐसा वीडियो कहीं नहीं मिलेगा, इसलिए इस वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पे सेट कर लेना ताकि इन फ्यूचर आपको ऐसी लूट्स मिलती रहे। और हाँ, ये ट्रिक मैंने सबसे पहले इस Telegram चैनल पे बताई थी, अभी भी वो पोस्ट डली हुई है। Telegram के यूजर्स ने पहले ही अपने पैसे को ट्रांसफर कर लिया और कुछ ट्रिक्स जो है वो लिमिटेड होती है, तो इसको जरूर जाके ज्वाइन करना। इन फ्यूचर जो भी न्यू ट्रिक मिलेगा वो सबसे पहले यहीं पे बताऊंगा।